बूर्णिंग चिल्डरन आज हम लोग थीम में नया बुक करेंगे अर्थ और नीचर अर्थ और नीचर का पहला लेसन है सोलर सिस्टम तो बच्चों देखे हमनों सोलर सिस्टम कोगनिटिव में भी पढ़ा हुआ है इसमें भी यही है देखे पहले सान आता है फिर मर्क्यूर प्लायनर सम्हムिक्त्स कोगनिटर सोलर सिस्टम में यह सब प्लानेट्ट उते हैं और देखेंगे सब प्लानेट का मून होता है स्पानिे इstad मार्स का देखें दो मून है एक है डाइमस और एक है फ्रोबस ठीक है और जुपिटर का देखे एक दो तीन चार मून्स है इसका यूफेरिया यूरोपा आई ओ-ओ-ओ-ओ-ओ गयानमेडी और कैलिस्टो ये है चार मून जुपिटर का अब देखें, Saturn का कितने moons है, पांच moons है, क्या नाम है, Ria, Mamos, Anicladus, Titan, Dino, ओके, अब देखें, Uranus का कितना है, इसका भी पांच है, Titania, Arial, Ambril, Oberon, Miranda, देखें, पांच मून इसका भी है, Neptune का भी देखिए, कितना है, Neptune का चार मून है, तालिसा, नेसो, प्रोटियस, और ट्रीटेउन, यह सब इसका मून है, अर्थ का सिर्व एकी मून है, बच्चो, बच्चो, देखें, क्या क्या है, सोलो सिस्टम का नाम है, वो आपको प्रेंट्स का नाम लिखना है, वाट इस अनेम अफ देखें, अर्थ सैटिलाइट, मनिमयों। इस अनाम देखें तो नाम Axleि, क्याल तो भी सब्सकार खि, क्या मून भी अनाम है मूनियार我們 देखें ट्रीटें, अर्दीट, यह सब्सक्राइ, बच्चो, झेज़न हैं मून तो यह सब्सक्राइब टो मून्स का नाम है अबच्चो, तो इस क्या हैं परυτों को व माच्छ करना है और है मून ठीक है उसके बाद किया है यहें bet iha इंख मास का क्या होगा फ्रोबस उन्हें o और युफेरिया उसके बाद क्या है अपका यह तर साटन साटन का को आ है यह मैमस है फिर क्या है अपका Uranus, Uranus का क्या है, Titan है, और Arial है, और फिर लास्ट में क्या है, Neptune का क्या है, Triton है, और Neso है, Jupiter का Obrion भी है, तो बच्चो बस यही आपको complete करना है, complete कर लीजेगा,